ज्ञान में प्रसंग ॿुधाईंदा आहिनि त हिकु बार वॾी कंहिं नदीअ में वॾो जानवर वहंदो पियो वञे। चओ हरे राम। हिकिड़ो कौओ अची उन मरियल जानवर ते अची वेठो। ऐं मञण लॻो त वाह भॻवान, माँ त मौज में, माँ त स्वर्ग में थी वियमि। नदी वहे थी कल कल कंदी बढ़िया, मरियल जानवर आहे। हाणे उनखे चोंच हणी करे उनजो मांस खाइण लॻो। ऐं बढ़िया सैर बि करण लॻो नदीअ में, आनंद बि वठण लॻो। पंख बि लॻल आहिनि। उॾामी घुमी वरी अची उन जानवर ते वेही थो रहे, वरी हुनजो नोचे नोचे मांस थो खाए पियो ऐं सैर कंदो थो वञे। ॾाढो ख़ुशि आहे, गदगद आहे। मांस खाई खाई करे उनजो मांस घटिजी वियो ऐं सैर कंदो थो वञे। उनखे लॻे थो हे जानवर कॾहिं ख़तमु ई न थींदो। ऐं उनखे लॻे थो मुंहिंजे मथां कोई ख़तरो ई कोन्हे। काफ़ी मांस खाई छॾियईं जानवर जो, ऐं उन ते सैर थो करे, बढ़िया वेठो आहे। अचानक सैर कंदे कंदे खाई करे बढ़िया मांस उते वेठो हो ऐं सैर कंदे कंदे एॾो वॾो मगरमच्छ अची वियो, उन मांस सहित कांव खे बि अंदरि पूरो मुंहुं में निगली वियो उनखे। चओ हरे राम। उन कॾहिं सोचियो बि न हो त हीअ मुसीबत ईंदी मुंहिंजे मथां। मगरमच्छ पाणी जे अंदरि अचानक साम्हूं अची करे अहिड़ो झपटो हणंदा आहिनि, चङा भला माण्हू होश न संभाले सघनि। पंख हुया, उॾामी न सघियो। ॾाढी ॿुद्धि हुई, कम न आई। सैर सपाटा निकिरी विया। भोजन त छॾियो, पाण ई भोजन ठही वियो, पंहिंजा ई प्राण निकिरी विया। इहो हाल चवनि था उन कांव जो न आहे, हिन जीवात्मा जो आहे। असां बि त उहो ई कमु करे रहिया आहियूं। आशा तृष्णा जा पंख लॻल आहिनि असांखे। संसार जे भोगन रूपी मांस खे चोंच हणी खाईंदा था रहूं। भवसागर जी नदी वही रही आहे, उनखे मौज था वठूं, असां इंजॉय था कयूं। वैराग नथा रखूं त भाई पंख ॾिना आहिनि भॻवान, उॾामी करे कंहिं वृक्ष ते विया वञी मां पंहिंजी जॻह ते वापसि पहुंचां, पंहिंजे घोंसले में न सैर सपाटे में भुलिजी वियो। अचानक काल रूपी मगरमच्छ आयो ऐं सिधो उनखे खाई अंदरि करे छॾे। हरे राम। अहिड़ी दुर्दशा थी वई आहे भाई असांजी। त भॻवान खे अरदास कयो त असां जाॻूं, प्रभु कृपा कयो, वैराग अचे। बिन भय होए न प्रीत, बिना भव जे प्रीत न थींदी आहे।